बच्ech पन हर किसी का होता है और बच्चपन के खेल भी निजाले होते हैं कोई गुली रिंडा खेलता है कोई 99 खेलता है कोई पतंग उड़ाता है क्रिकेट भी है इस देश में फृट बाल भी खेलते हैं बच्चे और कुछ खेल ऐसे होते हैं जो बड़े दिलचस्ट होते हैं और वो बड़े ज़ाले होते हैं, खुद ही डिवलफ कर लिए जाते हैं, खुद ही उनकी खोज हो जाती है। तो ये किस्सा में इसलिए बता रहा हुआं कि लख्नवू में दो भाईयों ने एक नया खेल खोज लिया और वो खेल था रेडियो रेडियो, और बड़े भाई भी संगीत में बहुत दिल्चस्पी रखते थे छोटे भाई भी रखते थे तो छोटे भाई ने बड़े भाई से कहा कि आप announcement करिये और मैं जो है वो गाने गाऊंगा तो बड़े भाई ने अपना थोड़ा रॉब दिखाया और का कि ने ने announcement तुम करो गाना मैं गाऊंगा जब ये बात थोड़ा बढ़ गई तो एक चपत भी बढ़ गई चोटे भाई को और का गए कि ने announcement करनी तो तुम्हें ही पड़ेगी तो गुस्से में चोटे भाई ने जो announcement की वो बड़ी दिल्चस्प है उन्हों ने का कि ये अकाश्माणी का लखनो केंद्र है रात के ग्यारा बजने है विर्थ भारती कारिक्रम में आपका स्वागत है और कारिक्रम समाब्थ हुए अब ये जो छोटे भाई का ये announcement था वो छोटे भाई बाद में बन गए पुरी दुनिया में भजन सम्राट के नाम से मशूर अनूप जलोटा जी तो क्यो ना उनसे पूछे किस्से के बाद क्या हुआ फिर वो बचे कैसे मार से बैया कैसे बचे फिर मैं तो उसके बाद भाग लिया था तो वो मुझे ढूंटते रहे ना भाग गया के तो इस तरह कि नोग जोक हमारी हमारे भाई से बहुत होती थी और वो जो अपने कंचे खेलने का जिक्र गिया ना कंचे हम भी बहुत खेलते थे और कंचे खेलने में हमको मार पड़ी थी पिता जी की बहुत पिता जी ने कहा अगर खेलने है कुछ तो कंचे कâte हो कहन सा वर्ल टूर्लमेंट होता है हां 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 तो फिर हमने पिर करिकेट ने अच्छी खेलने रहे थैं जी हम अपनी टीम में थे कालेज के टीम में भी ते अच्छा खेले और इसलिए कुछ और पिता जी तो आपके खुद इतने मतलब मशूर और इतने विश्व विख्यात भजन समराठ के तौर पर उनकी भी इपलब्दी रही उनकी गाई की रही उनकी देन है जो हमारा अधिकांज संगी जो है उनका यह जिसन गाते हैं उसे हम और पॉपलर कर रहें लेकिन मेरा प आपको यह लिबर्टी दीए आपको मानना पड़ेगा बिल्कुल दीए लेकिन साथ में रियाज भी खुब कराते थे बहुत स्टिक्टीचर थे कमरे में बंद कर देते थे कि आज तीन घंटे माँ दर्वादा खुलूंगा केवल साग आना और कुछ नहीं है एक सुर दूस है मैं आपको बताओं कि आज में तीन-चार घंटे रियास करता हूं और यही कारण है कि आज अब नाम 66 इस उम्र में मुझे ऐसा लगता है कि मैं अभी 36 सान गई हूं और मैं उस तरह 3-4 घंटे प्रोगाम में गा जाता हूं सच तो यह है कि अगर आप तीन दिन ना नहाए कि आपके शरीर से बदोने लगती हैły तीन दिन रियाज ना करिये तो आपके गाने से बदोने लगते हैं किया बाद इतना जरूरी है तो इसको अगर तीखे शब्दों में कहा जा तो ऐसे कहा जाएगा आपके बच्पन की एक पोल मैंने खुली एक मुझे और आपने बताया है कभी कि आप टीचरों को क्लास के बाद गाने सुना के जो ज़्यादा नहीं कर दिया गाते हैं हमने कभी तीन घंटे एक घंटे बैठक टीहां कि किया लेकिन पिता जी ने एक कंडीशन रखी कि अगर मुंबई जाना है कुछ काम करने तो दिये करना जुरूरी है तो हमने का पिए दिये भी करना तो पढ़ना में बढ़ेगा थोड़ा तो पढ़े भी लख्रणो युनिवर्स्टी से दिये किया साथ साथ भार्ट खंदे मीजी कॉलिज से संगीत भी सीखते रहे पिता जी द्रहन किया है पिता जी के साथ में बहुत जादा बैठागी संग मेरी माउं भी गाती थी उनको विए तो मैंने ने तो बहुत द्यास करता थो आज जो आप भजन गाते हैं और वो जो पीचरों को से नंबर लेने वाले भजन थे क्या वही भजन है या कुछ बदलाव आया है लेकि जैसे उसके बाद हमने कंपोज किये ऐसी लागी लगन जग में सुन्दर हैं दो नाम गुकाला एक बासरी बाला यह सब लेकिन उन दिनों जो उनको सुनाते थे उसमें चदरिया जीनी रे जीनी के राम नाम रस्भीनी चदरिया ऊज़े थे ऊछुमक चलत राम चंद्र बाजत पर जनी आठोमक चलत राम यहां ऐस तरह कि अच्छा आप जिस झिस आपने कहा अधात्तर की बात है कि आसी लागी लगन कंपोज हूआ और आप जितनी जानकारी मुझे कि उसको कंपोस करने में आपको बहुत समय नहीं लगा क्योंकि किसी ने लाकर आपको आप वो लाइन दी और आपने कई बार उस लाइन को पढ़ा और अपने आप ही खाना खाते खाते हुए था कैसे अमेरिका में न्यू जर्सी में मैं एक अ खाना भी काती हैं तो जब मैं खा रहा था खाना तो मेरी आदे तो मैं हाद से खाता हूँ दाल लोडी सब्सक्राइब चाव लाइन लाइन लिए उसमें लिखा हुए इंद्रा देवी का लिखा हुए पूना में रहती थी हरे किश्म की फॉलवर तो बस वो मैं अटक गया खाना मैंने जल्दी से खतम किया और वो बीस पच्चिस वार पढ़ लिया मैंने फिर उनको किताब दे दी जब खाना खतम हुआ तो मैंने उनसे का जरा हार्मनिम दीए और मैंने गाना सुना दिया तो बन चुका था तो ऐसी चीज़े जो हैं उसक धुन छुपी होती है वो उसको निकालना क्योंकि कभी जब कोई अपनी कविता लिखता है तो गुन गुना की लिखता है उसकी जो धुन है उसको पकड़ना है उसके वाइबरेशन तक अगर हम पहुँच गए तो गाना अमर हो जाएगा जैसे मैया मुरी मैनी माखन खायो वो सूर्दार जी ने यही धुन में सोच के लिखा हो गाए तो उसको अगर पकड़ लिया फायो जी मैने वो लिखते समय मीरा भाई ने सोचा हो गए ऐसे धुन होनी चाए बस वहां तक पहुंचना है तो वो कैसे पहुच पाएंगे पवितर्दा से अध्यात्म से अपनी कागरता से तो अगर आप पूरी तरह उसमें इन्वाल हैं तो मीरा भाई खुद आके बता देंगे यह धुन हैं क्या भाई तो सिदाजी आ जाएंगे कि वेटा इस धुन अगा दो यह मेरी यह धुन थी हम उस धुन को पगड़ लेते हैं और मैंने सुना है आप तो एक बा है मेरे साथ बैठे हैं तो मैं गाओं कैसे पीता जी का रहे है वह मेरे साथ सुन रहे 170 1970 1960 कभी प्रेसा वाक्या हो आपके जीवन में जब लगा हो कि कोई ऐसी काया बगल में है आज भी होता है अच्छा आज भी होता है कि में मंच पर ही होता हूं कि गा रहा हूं और मुझे लगता है ब्लैंक हो गरत कोई है जो गमा रहा है प्रोग्राम से पहले मेरे मिजीशन मुझे कहते हैं अनु जी आपकी गला ठीक नहीं लग रहा है क्या वात है तो मैं बैठने तो दो हमने कब गाया है कोई गवाता है इसलिए आपने देखा होगा हमेशा कि मैं गाना शुरू करने से पहले उपर देखता हूं आ रहे हो क्या अभी पहुंचे नहीं और तंद गाना शुरू करता हूं क्योंकि मुझे उसकी शक्ति से ही मिलता है ने तो आप सोचिए जड़ा तीन घंटा हर तरह की पब्लिक सामने बैठी भाजन कैसे सुन सकते हैं और वावा कर रहे हैं डांस कर रहे हैं मजे लेरी कैसे सं भवे जो वहां ईश्वर की मौदूद ही है तो इस पर एक शरारती सवाल यह भी बनता है क्या कभी ऐसा भी हुआ कभी ऐसा हुआ है क्योंकि प्रभु जो है वो मेरे माध्यम से अपना संगीत लोगों से सामने प्रस्तूत करा रहे हैं तो हो गई है अच्छा बात थोड़ी अगे निकल गई लेकिन ऐसी लागी लगन तो मतलब रिक्वेस्ट ना कुनों तो ऐसी लागी लगन यह मैं करीब 4000 बाग आ चुका हुआ है मुझे पता है और इसका किस्सा में भी आपके चुछूंगा मीरा हुगई मगन वो तो गली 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 हरी गुन गाने लगी मह देलों में पली बनके जूगन चली मीरा रानी दिवानी कहाने लगी ऐसी लागी लगी मुझे आपने बताया था कि अगर यह ना गाए तो आयो जग पैसे नहीं देते हैं तो पहले गा देता हूं पहला गाना मेरा यह होता है जो यह पेमेंट त्यार कर दो तो ऐसा भी होता होगा कि जैसे माल लीजी की कारिक्रम शुरू हुआ और आपने यह गा दिया बीस पच्चिस लोग थोड़ी देरी से आये माल लीजी तो जरूर कहते होंगे कि खतम करने से पहले एक बार यह गाहिये दुबारा और दुबाना गाना पड़ता होता है कि कितने लोग लेट आ हैं संतुष्ट करने हुने हम इसलिए थोड़ी आए कि नहीं पर अबने गाएंगे एक बार गालिया गालिया अरे कोई महां पहलवानी दिखाने तो ले आए लोग सुनने आये हैं दस बार सुना देंगे वो गाना अगर उनको आनंद आएगा क्योंकि हमको भी तो आरा आनं आने की है और मैं ये भी जानता हूं कि अपकी गायकी का जो एक बहुत खास रंग है जिसको लेकर खूब तालियां बचती है है हौल में जितने भी कारिक्रम हुए हैं जब आप लंबा सांस खीचते हैं क्या इन सारी बातों का अपस में कोई कनेक्शन है उन्होंने वोगे बर्दान दिया, वहीं बैठे-बैठे, वो पवन पुत्र है, वायू उनके कंट्रोल में है, पवन पुत्र है, तो जिसको चाहे जितनी लंबी सांस दे रहे, और हम पवन काई तो काम करते हैं, हम जो गाते हैं, वो सांस क्या है, छोटी सांस भी हो सकती है, अगर हम रियाज न मेरे रिसानी बापारे, मेरे वायू अच्छा भीया, जब आप ये तै हुआ, कि संगीत ही सीखना है, चुकि विरासत में है, पिता जी है, पिता जी का बहुत नाम है, और आपके यहां तो उस दौर के जितने बड़े कलाकार थे चाहें, वो बिर्जु महराज जी से लेके, परिवार के हीता, तो आप जब सीख रहे तो कभी दिमाग में ये था कि कोई confusion था, ये तै था कि मुझे भक्ति संगीत या भजन ही गाने है, लेकिन ये तै नहीं था कि गाना क्या है ये तै था कि संगीत कार बनता हो सकता है मैं सितार बादग बन जाता है सितार भी बजाता हूँ हो सकता है मैं तबला बलेर बन जाता है हो सकता है मैं हार्मोनिम बलेर बन जाता है वो भी बजाता हूँ लेकिन नहीं दिरे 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 अंदर से इच्छा यह होती गई कि गाना ही गाना है और गाने में लगए उसमें अभ्याज शुरू कर दिया राज शुरू कर दिया और मैं इतना अच्छा हरुनिम बजाता था बच्पन में कि लखनवु में वहां के सिंगर्स मुझे अपने मने ले झाते थैंए अपने साथ या मने इसाथ बजा ले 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 लेता कि टार प通पी 만들어 व्रक्रांट अब में पांस कॉम्मेर में जाते दिया ऌगा Proseod और दिया काने की आपको फुल प्रेजच्ट अपना याद आता है फुल फेलट lesson आता है कि इस उसक्त मैं आठ साल का था और वो मैं जो पहला प्रोग्राम पिता जी के साथ दो भजन गा के कर चुगा था तो मेरे पिता जी ने का यह बड़ा कॉंफिटेंज है तुमको मैंने यूही कहा गा दो तुम पूरा गा गए और बड़े-बड़े मुजीशन तुम्हारे साथ बज जो बेगा मकतर के साथ बजा तिर्फ है वो बजा रहे है वो भी बड़े खुश हुए और उसके एक साल वाई मैंने अकेले प्रोग्राम किया लेकिन लंबा नहीं किया चालिस मिनिट का किया चालिस मिनिट भी अनुम जी बहुत होते हैं मैं अभी तो चार गंडे का करता उमर और तजर्वा भी तो बढ़ा है इतने सालों में बहुत बढ़ गया और एक मैंने खास सीज अपने पिता जी से सीखी हमारे पिता जी में एक शक्ती रही है कि वो अगर कोई गाना एक बार पढ़ लें तो प्रिंट हो जाता है फिर उनको किताब देखने की जरूरती प मेरे में इतनी आगी कि अगर मैं एक गाना एक बार लिख लूँ तो प्रिंट हो जाता है तो मेरे पागो डायरी नहीं है अच्छा मैं वो लिख के घर में छो लेता हूं मतलब यह जो चार घंटे के आप कारिकरम करते हैं उस दौरा दायरी नहीं होती है अज तक नहीं जबकि संगीत के गुरू आजकल तो सबसे पहले डायरी ही बनवाते हैं कि डायरी बना लिजे शुरू में कुछ ताने लिख लिजे पीछ में पीछे कुछ लाइट के गाने कुछ बंदिश लिख लिए थे कि वो लो पड़े लिखे लोग हैं तो डायरी रुखते हैं अच्छा अनुब जी वैसे तो आपके पिता जी को संगीत के तमाम लोग जानते हैं उनको पदमश्री भी मिला है यानि भारत सरकार हाँ हाँ वो बद बड़े कलाकार मैं यह चाह तो देख लो ऐसे चलते हैं भगवान राम ठोट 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 एक चीज आप व्यूजलाइज कर सकते हैं आप आख बंद कर ले तो आपको लगेगा कि भगवान राम आपके सामने छोटे से हैं चल रहे हैं यह कला पिता जी ने थोड़ी से मुझे दी कितना नंबर देंगे अगर मैं मुश्किल सवाल हो सकता है लेकिन अगर उस पिता जैसे पिता जी यह द्रिश्य दिखा देते थे अपनी गाईकी से आज अगर आप से वह सपने में आया और पूछें कि बेटा तुमने कितना फॉलो किया मेरे गाईकी को बीस परसेंट अच्छा एटली हुआ क्य और मेरा बहुत नाम हो गया फिर मेरा वो सीखना बंद हो गया मेरे अंदर अगर कोई रिग्रेट है तो यह है कि भगवान ने मेरा नाम जड़ा जल्दी कर दिया पांच साल और रुख जाता वो पांच साल रुखने के बाद मेरा नाम करता तो मैं और अच्छा गाता क्यों वो बंद हो गया और वो एल्बम थी कौन सी वो भी यूह आगे थी हमने रिकॉर्ड दो किये नहीं थी देखिया हमारे जीवन में सब कुछ घटित हुआ है जैसे जनम से बता दूआ हमारे माता पिता गर्मियों के छुट्रियों में नैनी ताल गूमने जाते थी दो गए तीन आगे मेरा जनम एक घटना उन दोनों डेट थोड़ी फिक्स होती थी कब होने वाले 66 पहले आगे तो मेरा जनम तो नेनी ताल का लिखा गया लेकिन मैं लखनूगा हूँ उसके बाद क्या हुआ हुआ यह जो एल्बम है मैं एक प्रोग्राम कर रहा था हारे किष्णा मंदि जुग में 1979 में हमें ने सब भजन गाए तो हमारे साथ गुरदीप सिंग गिटार बजा रहे थे रूप कुमार अठोट तबला बजा रहे थे मैं हरम उने बजा रहा था हमने प्रोग्राम किया हम वापस आगे प्रोग्राम बहुत अच्छा हुआ था तीन महीने बाद एक तता है वहाँ से उनके रिकॉर्डिस थे दमन सूध कहलेकर तुम घा रहे थे न यार वो मैंने रिकॉर्ड किया और बड़ा अच्छा लग रहा है जरा के सुनो किया अच्छा लग रहा है यार अच्छा कम है मंजीरे की आवाजनी मंजीरा चाहिए ते पर चूँ चूँ च प्याइब उसके बाद पॉडिडोर ने इसको सुना उन्हों न का जहां इसका डबल एल्बू बनाएंगा अरे मैंने का सिंगल विगता नहीं डबल बनारे चले हो इन्हें बनाएंगा बस वह बना बाद खत्म हिस्ट्री उसके बाद से आज तक मेरे फुरसत ही नहीं सीखने क को इसमराण करके जड़ा सुनाई यह ठुमक चलत की है कैसे वह ठुमक चलत रामचंद्र ठुमक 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 ठु बाजत पैजनियां ठुमक चलत रांद अच्छा नुब जी जब आप शास्त्री संगीत सीख रहे थे तो कौन से हलाकि बड़ा किसी कलाकार के लिए ये कह देना कि मुझे ये राग बहुत पसंद था और ये राग नहीं पसंद था मुझे होता होगा या शायद असंभव होता होगा लेकिन कौन से राग आपको ज़्यादा पसंद रहे उस समय में या जो आपके भजनों में सबसे ज़्यादा जिस राग का आप इस्तेमाल करते हों कुछ राग ऐसे हैं जो हरे गायक कलाकार के फेवरिट हैं दरबारी है मालकोंस है भेरवी है तोडी है केदार है तो ये सब रागों को सभी गाते हैं चाहे वो संगीत मार्तन पंडी जस्राज हो या भीम सेंजोशी जी हो शब लोग इन प्रचलित रागों को अब शिगाते फिर उनके कुछ और फेवरेट राग होते हैं इसी तरह हमारे भी लेकिन हमने फिर गुजरी तोड़ी बहुत पसंद की जिसमें जग में सुंदर हैं दो नाम तुम्हारे शहर का मौसं कभी कभी भगवान को भी उड़ जाएगा हंस अकेला तो इतने सारे वजन गजल तो गु कोई बंदिश भी गुजरी तोड़ी की जवाब भॉल वही तोड़ी बात तकत पिया नैन अलसान सगरी दैन कहां जागे है भॉल वही तोड़ी बात अच्छा पर एक चीज मैं समझना चाहता हूं एक गायक के तोर पर जैसे जब आप किसी भजन में किसी किसी उल्लास की ब प्वारत राम चंद्रबाशत पहज़निया यह आप चुछ दुक की बात कर रहे हैं आप अपने स्वरों से उस चीज को प्रकट कर देते जो शामने शौताहबेट उनको मेहसूस करा देतें अगर आप अब कह रहेएं लहर तो वह Right आप दिखा देते अपने से यह कैसे होता यह इस तरह संभ होता है कि जो कुमल स्वर होते हैं, उस में अधिकतर sad song गाई जाते हैं, जो शुद्ध स्वर होते हैं, उस में ज्यादतर राष्ट प्रेम के गाने गाई जाते हैं, तो उस से एक state note से लोगों के अंदर वो जोश जागरत होता है, जिब लहर की बात होती है, तो तान अलाप उस तरह आ जाता है अब जैसे घुलाम अली साथ गाते है दिल में एक लहर सी उठी है अभी दिल में एक लहर सी उठी लहर सी लहर सी अब यह लहर बताते है जितना मादो जितना तरह लिए तो ये उपज तम आएगी जब आपने राग सीखी हो और तान आलाप आपके अंदर अच्छी तरह से स्थावत हो तो क्या ये वही चीज़ है जो अभी थोई दिर पहले आप चलत को लेकर प्रयोक्ति है वही है वही है बिल्कुल वही है लेकिन उसमें उतरना पड़ेगा प्रफम नादवम्हक्ती कविता पहले है जब कविता को हम समझ के थीक से घाएंगे तब chakossa होंगा नहीं तो दरा दराधर असा नहीं हो रहा है लेकिन दिल में एक लेहर से उठी तशब्द प्रथम ना देता अच्छे एक चीज़ मैंने और देखा और इसके लिए मेरे मेरे ख्याल से आपकी तारीफ होनी चाहिए मतलब गाईकी से अलग आपको परहेज नहीं है मैंने तमाम आपके वीडियो देखे कि आप खिल्मी गाने भी गा रहे हैं अपने जन्म दिन जो सब्सक्राइब गाते हैं परसो हमने अजीज नाधा साथ के बेटे को सुना उनको मैंने खा है कमाल का गाते हो तुम भी गाते हैं तुम्हारे वालिद की चिज़ें चरता सूरज और जो चीज अच्छी है उसको गाने में प्रहेज क्यों गालिया अच्छी चीज़ निया बोलो भी नहीं, सुनो भी नहीं. लेकिन जो चीज अच्छी है उसको गाने में क्या बुराई ही है चाहे वो रफी साब का गाना हो चाहे किशोर कुमार जी का हो चाहे अजीज नाजा साब का हो तो कोई एक कवाली की कुछ लाइन है था सुनी ना रम में नसुकू मिलता है बुद्ध खाने में चैन मिलता है तो साकी तिर में खाने में जुम बरबर जुम शरदी जुम बरबर जुम आज बीटी से महबत कर ले शेख साहब की नसीहत बगावत कर ले इस की बेटी ने उठा रखी है सर पर दुनिया ये तो अच्छा हुआ अंगूर के बेटा न हुआ कम से कम सूरत साकी का नजारा कर ले आके मैं खाने में जीने का साहरा कर ले आँख मिलते ही जमानी का मज़ाएगा तुझको अंगूर के पानी का मज़ाएगा हर नजर अपनी बशद शोक गुलाबी कर दे इतनी पीले के जमाने को शराबी कर दे जाम जब सामने आए तुम करना कैसा बात जब पीने की आ जाए तो डरना कैसा धूम मची है मैं खाने में धूम मची है मैं खाने में तू भी मचा ले धूम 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 सारंगा तेरी आद में नैन हुए बेचैन हो मधुर तुम्हारे मिलन बिना दिन कटते नहीं रहे सारंगा तेरी आद में चिंगारी कोई भड़के तो सावन उसे बुझाए सावन जो अगन लगाए उसे कौन बुझाए पत जर जो बाग उजाडे वो बाग बहार खिलाए जो बाग बहार में उजडे उसे कौन खिलाए जो भी हो तुम खुदा की कसं लाजवाब हो चौदवी का चांद हो आपके दोस्त भी रहे और फैर है नहीं हमारे बीच बहुत जल्दी दुनिया चोड़ कर गए जगजीत सिंग से ये दौलत भी ले लो ये शोहरत भी ले लो भले छीन लो मुझसे मेरी जवानी मगर मुझको लोटा दो जगजीत वापस वो घजले रुहानी वो शामे सुहानी वो घजले रुहानी वो शामे सुहानी यहां कौन है तेरा मुसाफर जाएगा कहां दम लेले दम लेले घड़ी भर ये च्छैयां पाएगा कहां यहां कौन है तेरा भुपेंदर भाई वह यहां है भुपेंजी ने एक टीम बनाई थी उस टीम को हम भूल नी सकते भुपेंजी गुलवार साथ आड़ी परबन इन लोगों ने मिलके जो काम किया है दिल ढूनता है फिर वही फुरसत के रात दिन बैठे रहे तसावरे जाना किये हुए दिल ढूनता है फिर वही फुरसत के रात दिन थोड़ा वार पीछे चलते हैं केल सैगल साथ हाई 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 बाबुल मुरा नई हर छूटोरी जाए चार कहार मिले मुरी डुलिया सजावे मुरा पना वे गाना छूटोरी जाए बाबुल मुरा नई हर छूटोरी जाए अनुब जी यह सवभाग यह कि हम आपसे हमने यह सुना तो मुझे यह सवाल अभी दिमाग में आ गया अप्पा जी कहती थी कि एक गय की इस इस बंदिश का एक तो यही मायने है सीधा सीधा कि बाबुल मुरा मुरा नई हर छूटोरी जाए दूसरा यह भी है कि हम यह जो संसार है हम जब इसको छोड़ के जाते हैं तो वह भी चार अर्थियां जो है वह भी चार कंधों पर होती है तो एक कलाकार के कि जो हाथी है पानी प्रिने गिया और मगर मच्ल में उसका पैर पुरेगी पिर जब उसके यहां से पानी भर गया नाज तक आने लगा तो उसने भगवान को पुगा ता भगवान या आपके बचा लिए इसका अर्थ क्या है इसका अर्जी थो रही है कि हाथी और मगर की गानी हाथी यह है कि जो मनुश्य है वो माया मोहरूपी नदी में माया मोहरूपी तलाश में जाता है और वहाँ जो मगर मच है जो उसका सर्वनाश करने के लिए तयार बैठा है वो उसको पगड़ता है और मनुश्य तब तक उस माया मोहरूपी जान से नहीं निकल सकता है जब तक वो भगवान को नहीं पुगार है जैसे भगवान को पुगारता है वो आते हैं और उसको माया म के चाल से छोड़ाते हैं इसका अर्थी ये है लोग समझते हैं मगल मज की कानी है हाती की कानी ऐसा नहीं है अरे वो महान कभी लोग इतना लिखके चले जाएंगे क्या है तुलसी दास अति आनंद निरख के मुखार बिंद रगवर की छवी समान रगवर मुख बनिया लिखक चले गए अब उस पर रिसर्च हुई कि है कहा कहा है तो कहा यह है कि भगवान राम के सुन्दर सुरूप की तुलना तुलसी दास जी करना चाहते हैं उन्होंने लिख दिया रगवर की छवी समान अब रुख गए अब क्या कि लिखें आगे क्या चंद्रमा लिख दें या स सुन्दर भगवान राम का मुख है कि रगवर की छवी समान रगवर मुख बनिया तो यह लिख के वो लोग नगाने क्या आज भी भजन हम जितनी वार पढ़ते हैं नया अर्थ सामने आता है और उस अर्थ को हम गाते हैं लोग को समझाते हैं कि इसमें से यह नई चीज नि कि मंदिर कैसा बने अरे इसा बने जैसा हमारे हरदय के अंदर बना हुआ है और कैसा बने वो इमारत पुरी होनी चाहिए वो मंदिर होना की एसे हम एक तैयार कर रहे हैं बहुत अच्छा उसमें ये बात होगी कि उसको मंदिर को देखकर वो मंदिर ऐसा बनना चाहिए कि मंदिर को देखकर हिंदू मुस्लिम सिख हिसाई सब लोग आकर्शित हो जाए गोल्डन टैबल में क्या है चार दर्वाजे एक हिंदू वहां से ऑल्डन के आए ऐसा नहीं कि उसी से जाना जरूरी है नहीं लेकिन उसकी एसी बनाएगा सब तो जाते हैं बंगाली को हमने लोग वह वहां देखा तो ऐसा मंदिर हो कि सब आकर्शित हो सब जाए उसमें भी आप जो का ही किया बनेगा बंते बंते जाएंगे कितनी2 वार व कोई एक खास भजन जो आप महां पर गाना चाहते हो अभी हमें वो तैयार करने के हमारे सारे भजन लोगों ने सुने हुए लेकिन हमको ऐसा बजन बनाना है कि उसको सुनके लोग कहें वाह ऐसी ही कलपना की थी मंद्र की जो बना है और अपने पुराने भजनों में से भगव नाम कोई बुला के देखिले धनुष को शत शत करो प्रणाम धनुष को शत शत करो प्रणाम धनुष ना होता कैसे मिलते सीता जी को राम तो राम के इस वकार के बजन महां गाई जाएंगे कि लोगों के अंदर और आस्ता बढ़े अच्छा हम लोग वो जो गायकों वाली श्रिंख्ला कर रहे ते उसमें कोई गायक आपका पसंद का छूट ना गया हो मुझसे गलती ना हो तो कोई अगर आपका पसंद का गायक मु सुनाओं तुम्हें देखने के बाद कैसे सुकून पाओं तुझे देखने के बाद हरी हरन तु ही रे तु ही रे तेरे बिना मैं कैसे जीओं आजा रे आजा रे तु अब तड़ पाना तु मझे को पंकर उदास चिथी आई है आई है इसमें मैं मजाग में दो लाइन गाता हूं अरे बडे दिनों के बाद हम बेशर्मों को यार्ट फिल्मों में अनुप जी जो भजन हम लोग सुन लेते थे पहले मुझे लगता है शैद पिछले एक दशक में या डेन दशक में उनमें बहुत कमी आई है बिल्कुल ना के बराबर हुआ है इसकी क्या अब शक्ता नहीं है फिल्मों में अच्छा हुआ है कराया रही हैं तो आफ और सुन नहीं नहीं सकते तो अब फिल्मों ने कहा शखते हु झालोग बने लगें और इसकी शखते हुए तो बोलते हैं जी वो भजन समराज ने काया है ना कि तू के गोरी में गयो काला ऐसे करके डालोग आने लगे तो अच्छी बात है ना कि आज भजन शेत्र यहां तक पहुंच गया है कि फिल्मों में डालोग आ रहे हैं इस दर डालोग फिल्म जीरो में भी था बधाई हो में तो मुझे खुशी होती है देखके कि डिवोशनल म्यूजिक आज इस पॉपलाइटी पे है कि उसकी कॉमेशियल फिल्मों में उसके डालोग आते हैं अच्छा आपकी कभी ये इक्षा नहीं हुई जब आप सीख रहते क्या वेस्टन क्लासिकल में कुछ सीखें उदर से थी लिए ये तो वो गागा कि हमने सीखा कॉड जो बजानर सीखा है उससे सीखा और फिर आप वहां से मैंने सुना कि आपने भजन के ऐसे भी कायर करन्द कि जो खेतने कि हाँ अभी भी करते ये सफर कैसा है बहुत जबर्दर्स आपके जीवन की सकार आत्मकता है या जो आप पहले के रहे थे कि संगीत कोई भी हो वो अगर अच्छा है तो उसको संगीत सब के लिए अबर्ट हॉल में प्रोगाम करके आए पता लगा तीन दिन बाद खेत में बिहार में वहार खेत में लोग अपने जाल चला के आ रहे हैं लोग अपने ट्रेक्टर में बैठे वह सुन दोने ने अच्छे वह भी सुनने वाले नहीं तो आते क्यों उनके पाथ थोड़ा साधन ज्यादा इतनी से बात है ना कि वह इपने मर्सिडीज से आएं लेकिन यहां वह अपने ट्रेक्टर से आए उसके वह वह मर्सिडीज है अच्छा नूटिए भजन और जगराता इसका फर्क फर्क है जगराता का मतलब है कि आप माता वैश्णो देवी के भजन गा रहे हैं जगराता का मतलब है कि आप को सारी राठ जागना है और बजन गाले सुबा फिर उड़ टे उसके अरती होती है तो जगराता तो दाम्द कलोंवाला ही होना च्छिस ने तो लोग सोजाई है तो कभी आप इस तरह के कायकरम करते हैं जगराता का नहीं करते हैं लेकिन एक दो माता की बेटे हम गाते हैं जगराता को सुनाते है तेरे हाथों की लकीरों का हिसाब मया तेरे पास है मया तेरे पास है हम सब की तकदीरों का हिसाब मया तेरे पास है अब ये पूरी राज बेबन में जलता हैं तो जगरा-तमों मिल्कुंड एक दो चीज़े मbug और धाव है संगीत का खासाथतुपे और जिस तरए जिस तरह के लिरिक्स है यह जिस तरह के संगीत अभी बन रहा है नहीं किस शेतर हया है फिल्म उजिक बात कर तो क्या हूर उसका कोई दबाओ या कोई प्रेशर जो अन्यत्र चाहे वो घजल हो चाहे वो भजन हो क्या उस पर भी पड़ता है कि हमें वहां से थोड़ा सा अपने आपको बदलना पड़ेगा वरना हम कहीं पीछे ना हड़ जाएं यह विधा कहीं पिछाड ना जाए क्या आपको लगता है कि जो है संगीत है तो बिल्कुल परफेक्ट है आज क्योंकि फिल्म संगीत तो फिल्म के लिए बनता हैत्व अब फिल्म बनेगी दभंग तो मुन्नी को बदा मोना पड़ेगा है हां अगर फिल्म होगा उम्रावजान तो गदुने आए Ensina इस does टीज När आई तो फिल्म के लिए मेरी गाड़ी में बैठ जाब वो भी दिया है और मोह मोह के रागे भी दिया है संदे से आते हैं ये भी दिया है तो इसलिए कि उनको सब कुछ आता है लेकिन अगर किसी को यही चाहिए तो यही देना पड़ेगा ना फिल्म वही चाहिए अच्छा एक चीज रह गई मझे अगर सही आद है तो आपके पास कुछ लोग गौड मैन बनाने का ओफर लेकिए तो बहुत बहुत साल हो गई साथ को जिन दिनों मेरा बहुत नाम हुआ था 1983-82 में घर-गर में ऐसी लागी लगन बज़ रहा था तो मेरे पास बेंगॉल से फोन आया था कि हम आप से मिलना चाहते तो मैंने का ज़रूर मैं मुंबई भी रहता था तो टीम आई पूरी वो तो पंद्रा लोग आ गए मैंने कभी इतने लोग आई नहीं एक प्रोग्राम भूक करने में आई यह बैठी है चाहे में पिलाई सब्सक्राइब हूँ तो इसे पूछ हाँ जी बता ही क्या करना है तो किया आप कहा प्रोग्राम की बात नहीं है हम आप से कुछ और डिस्कुस करना चाते हैं हमने वो क प्रबिक के सामने जो खाना है हम कहेंगे वो खाना होगा मैंने कर यार मैं तो सब कुछ खाता हूँ खाता पीता सब कुछ नहीं वो आप अकेले में कर सकते हैं सब के सामने नहीं कर सकते हैं मैंने का वो हमारी जिंदीगी नहीं है गुर्बाए हम जो हैं वो सामने हैं और ज और वो कीज़ को वापस बेखती है आखरी दो चीज़ें और एक तो चुकि लता जी इन दुनों बीमार है थोड़ा तो उनके लिए कुछ आपकी तरफ से शुब कामनाय हों और जिसमें कुछ उनकी लाइने अगर आप गुन गुना दें और उसके अलाकिर में एक भजन जो आप अपना गादें तो हमारे लिए बहुत ही आभार हो जाए हमारा दिन बन जाए लता जी पहले से बहतर है और उनके तब यह ज़रूर जल्दी ठीक होगी और उनके घर वापस आएंगी अला तेरो नाम इश्वर तेरो नाम सब को सन्मति दे भगवान अला तेरो नाम जग में सुन्दर हैं दो नाम चाहे कृष्ण कहो या राम बोलो राम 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 बोलो शाम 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 अनुप जी बहुत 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 धन्यवाद क्योंकि हम लोग शुरू हुए बच्पन की आपकी बदमाशियों से और खत्म हुए राम के नाम पर और यही शायद आपका जीवन भी कुछ ऐसा ही है जहां शैतानियों से चलकर अंत में आप भजन पर पहुंचते हैं मृत्त्यु वो है कि आपकी च्छायें बाकी रह जाएं और सांसे खत्म हो रहे हैं वो मृत्यु है आपकी च्छायें पूरी हो गई हों और सांसे बाकी हो वो मुक्षन है तो हम मुक्ष की औरकार कर रहे हैं कि सारी चाहें पूरी करने चाहें वो शरारद भी हो वो भी पूरी करने हैं हम मुक्ष में मार करें